मृत्यू की उत्पति, मिर्त्यू का जन्म कब हुआ? श्रिष्टी के आदिकाल में जब पितामह ब्रह्मा ने प्रजाओं के श्रिष्टी की उसमें प्रजाओं के संहार की कोई विवस्था रही थी इसके कारण संपून प्रिथवी मिर्त्यू रहीत होने के कारण प्राणियों से भर गई यह देखकर ब्रह्मा जी चिंतित हो गया बहुत सोचने विचारने पर भी ब्रह्मा जी को प्राणियों के संहार का कोई उपायर नहीं सुझा तब ब्रहमा जी को अपनी विवस्ता पर क्रोध हो गया क्रोध के कारण उनके नाक कान आदी इंद्रियों से अगनी प्रकट हो गई वो अगनी संपून दिशाओं में फैल गई और स्रिष्टी के संपून प्राणियों को जलाने लगी इस प्रकार बहुत से इस्थावर जगम प्राणी जल कर नश्ट हो गए यह देखकर राक्षसों के स्वामी इस थाडू नाम अले रुद्र प्रजाओं के हीत और उनकी रक्षा के लिए ब्रह्मा जी के पास गए और उनसे बोले भगवन यह संपून स्रिष्टी आपके ही हुद्पन की हुई है और अब यह आपके ही क्रोध से नश्ट हो रही है यह देखकर मेरे मन में करुणा हुद्पन हुआई है प्रभु आप इन प्रजाओं पर प्रसंद होई है रुद्र की बास उनका ब्रह्मा जी ने कहा रुद्र मेरे इक्षा यह नहीं है कि जगत का संहार हो अपितु प्रित्वी के हीद के लिए ही मेरे मन में क्रोध का आवेश हुआ था इस प्रित्वी देवी ने प्रजाओं के भार से बीडित होकर मुझे इस संसार के संहार के लिए प्रित किया था मैंने अनेक प्रकार से इस जगत के संहार के लिए उपाय सोचा किन्तु जब कोई भी उपाय नहीं सुच पड़ा तो मुझे में क्रोध का आवेश हो गया तब रुद्र ने कहा पितामह आप क्रोध मत कीजिए आपकी क्रिपा से जगत, भूत, भविश्य और वर्तमान तीनों रूपों में विभक्त हो जाए आप प्रजावर्ग के हीद की एक्षा से ऐसा कीजिए कि इनका नाश न हो, मैं आपसे यही प्रार्थना कर रहा हूँ रुद्र की बात सुनकर ब्रह्मा जी ने अपनी अंतरात्मा में ही उस क्रोध को धारन कर लिया उस क्रोधागनी का उपसंखार करते समय पितामह ब्रह्मा की संपून इंद्रियों से निर्मीत एक नारी प्रकट हुई जो काले और लाल रंकी थी उसकी जीव, मूख और नेत्र, पीले तथा लाल रंके थे एवाम उसके सभी या भूशन तपे हुए स्वन के बन हुए थे वह नारी ब्रह्मा जी की इंद्रियों से निकल कर उनके दाएं और खड़ी हो गई और रुद्र दथा ब्रह्मा को देख मुस्कुराने लगी उसे देखकर ब्रह्मा जी ने अपने निकट बुला कर कहा मृत्यो तु मेरे द्वारा रचे गए इन समस्त प्रजाओं का संहार कर तु संहार बुद्धी से मेरे दोश द्वारा प्रकट हुई है इसलिए मुर्ख और पंडित संपून प्रजाओं का संहार मेरी आग्या से करती रह ब्रह्मा जी के इस प्रकार दारुन कर्म करने की बात सुनकर वह मृत्यु नामक नारे अत्यांच चिंतातूर होकर फूट फूट करोने लगी यह देखकर ब्रह्मा जी ने उसके आसुओं को समस्त प्राणियों के हीत के लिए अपनी हथेली में ले लिया और मिर्तियु को अनेक प्रकार से सांतवना देते हुए उससे प्रसन करने का प्रयास करने लगे तब मिर्तियु ने अपने दुख को दबा कर हाथ जोड़कर ब्रह्मा जी से कहा प्रजापती ब्रह्मा जी आपने मुझे नारी के रूप में क्यों उत्पन किया भगवन मैं पाप से डरती हूँ जब मैं लोगों के प्यारे पुत्रों, मीत्रों, भायों, माताओं, पिताओं तथा पतियों को मारने लगूंगी उस समय इनके संबंध ही मेरा अनुष्ठ चिंतन करेंगे इसलिए मैं उन सब से बहुत डरती हूँ भगवन मैं चाहती हूँ कि मुझे यम्राज की भवन में न जाना पड़े, मैं तपस्या करना चाहती हूँ मैं आज ही द्यनुकाश्रम चली जाती हूँ और वहां कठोर तब करोंगी किन्तु रोते बिलगते प्राणियों के प्राणों का पहरण मैं नहीं कर सोपनगी आप इस हिंसा के अधर्म से मेरी रक्षा करें मृत्यों द्वारा संहार कर्म करने से इंकार कर दिये जाने पर ब्रह्मा जी ने कहा मृत्यो प्रजा के संगहार के लिए ही मेरे द्वारा संकल पुर्वक तुम्हारे श्रिष्टी की गई है तो कोई अनेथा विचार मत कर यह बात इसी प्रकार होने वाली है इसमें कभी कोई परिवर्तन नहीं हो सकता तु लोक में निंदित नहीं होगी जा मेरी आगया का पालन कर और प्रजाओं का संगहार कर ब्रह्मा जी की बात सुनकर भी मृत्यो ने संगहार की कोई प्रतिग्या न करके वहां से ध्यनुकाश्रम में चली आई और बहुत समय तक एक पैर पर खड़ी होकर तपस्या करती रही उसकी कठोर तपस्या को देखकर ब्रह्मा जी उसके समक्ष प्रकट हुए और पूछा मृत्यो तो किसलिए अध्यन्द कठोर तप कर रही है तब मृत्यो ने पुनाहूं से यही कहा प्रभो मैं अधर्म के भहें से बहुत तरती हूँ मैं आपसे यही प्रार्थना करती हूँ कि मुझे रोती चिल्लाते हुई स्वस्थ प्रजाओं का संहार न करना पड़े मृत्यो की प्रार्थना सुनकर ब्रह्मा जी ने कहा तुझे इन प्रजाओं के संहार करने से अधर्म नहीं होगा तुझ चार श्रिणियों में विभाजित, उद्भीज, स्वदेज, अंडज और पिंडज, समस्त प्राणियों का संहार कर सनातन धर्म तुझे सब प्रकार से पवित्रे बनाये रखेगा समस्त लोकपाल, यम तथा अनेक प्रकार की व्याधियां तेरी सहायता करेंगी मैं और संपून देवता तुझे वरदान देंगे जिससे तुझ पाप मुक्त होकर निर्मल बनी रहेगी इस प्रकार ब्रह्मा जी की आश्वासन पुर्ण बातें सुनकर मिर्तिव ने हाथ चुड़कर कहा प्रभु यह संहारकार मेरे बिना नहीं हो सकता तो मुझे आपकी आगया स्विकार है किन्तु इसके विशय में मेरा यह कहना है कि लोग, क्रोध, अश्या, इर्श्या, देश, मोह, निरलजता और एक दुसे के प्रती कही हुई कठोर वानी ये विविन्य दोश ही प्राणियों का संहार करे मिर्तिव की स्विकृति पाकर ब्रह्माजी प्रसन होकर बोले ऐसा ही होगा तो उत्तम रीती से प्राणियों का संहार कर इससे तुझे पाप नहीं लगेगा और मैं भी तेरे बारे में अनिष्ठ चिंतन नहीं करूँगा तो काम और क्रोध का प्रत्याग करके संसार के समस्थ प्राणियों का संहार कर तत्पशात मिर्तिव नामवाली नारी ने ब्रह्माजी की आग्या को स्विकार कर लिया वहीं मिर्तियों अन्त का लाने पर काम और क्रोध का प्रत्याग करके अरा सक्त भाव से समस्थ प्राणियों का नाश करती है कहीं प्राणियों की मिर्तियों है इसी से व्याधियों की उत्पति हुई व्याधि नाम है रोग का जिससे प्राणी, रोग्ण, रथात, बीमार या रोगी होता है आयू समाप्त होने पर सभी प्राणियों के मृत्यों उसी प्रकार होती है ब्रह्माजी द्वारा मृत्यों को दिये गए वर्दान के अनुसार सब प्राणी स्वयम ही अपने आपको मारते हैं मृत्यों डंडा लेकर इनका वद नहीं करती